सिक्षा के छेतर में सुधार और बच्चों को पोषण युक्त भोजन उपलत कराने मिड़ें मील स्कीम दम तोड़ती नज़र आ रही है आपको बता दें कि बच्चों को शिक्षा के प्रती जागरू करने के उदेश से सरकारी स्कूलों में ही मध्यान भोजन योजना में स्वासाहता समू की महिलाओं को पिछले तीन महिनों से बुक्तान नहीं हो पाया है बध्यान बोजन योजना में हर स्कूलों के लिए बकाइदा 7 दिनों का मेन्यू तैकिया गया है जिसके जिमेदारी महिला स्वसाहिता समू को दी गई है लेकिन पिछले 3 महिनों से बुकतान नहीं होने की स्थिती में अब अधिकांच स्कूलों में मेन्यू फॉलो करना चुनौती हो गया है अब महिला स्वसायता समू अपनी शमता के हिसाब से भोजन पका कर बच्चों को खिला रही है इसमें कई दफा रोजाना एक जैसे भोजन दिये जा रहे हैं जिले में 763 प्रैमरी स्कूल वा 403 मीडिल स्कूल हैं जिनमें 1164 समू संचालन करता है जिसमें 2500 रसोयों द्वारा बोजन पकाने का काम किया जाता है इनको प्रती महिने 1500 रुपे का भुकतान होना है प्रैमरी स्कूल में प्रती बच्चों को 5 रुपे 68 पैसे वा मिडिल स्कूल में 4 रुपे 3 पैसे के हिसाब से प्रती दिन भुकतान किया जाना होता है जिले में करीबन 5 करोर रुपे का मध्यान भोजन का वा लगभग 1.5 करोर रुपे रसोयों को देना शेश है जिनके चलते इन महिला स्वसाहता समू पर आर्थिक बोज बढ़ता जा रहा है जिसे इस योजना को संचालित करने में समू और रसोयों की स्थिती चर्मरा गई है अभी हलाग बेहाल तो कोई जगा काम में भी नहीं जा सका बाराबादे कौन हम लकाम में लग दिये रहा कि यह जा होते हैं अब एक नहीं कमावा था है इसने दीन हाने दे निकला कुछ ले सकास्ना दे सकास्ट इसे करके गुजारा करता था तुम आपके चार महीना होगे पे बाराबों का थेनो लिए भाहत है अजन चला त्री से तेनो लिए भेजा थे लिए जाते हैं अब आपे निक रहा से तब भुष प्रासान होगे हैं हम भुमान हां कर देख ले लागा पोडी कर के खावान तो उनकुला लागा दी ही जब पेमेंगे निया दा लागा लेकिस दूखन तब काम है कि खेरिया आदो असार बल्यक आया बिच्चे बिच्चे अभी 11 बज़ा तो के नहीं है वीरो रिपोर्ट ग्रेंड न्यूस